आगे बढ़ते हुए अब अगली बड़ी खबर पर नजर डालते हैं, जहाँ Rajya Sabha के लिए 9 राज्यों की 12 सीटों पर होने वाले उपचुनाव से पहले ही सभी उम्मीदवार निर्विरोध जीत गए हैं। 12 सीटों पर BJP के 9, कांग्रेस से 1, एनसीपी अजीत पवार गुट का 1, तो वहीं राष्ट्रीय लोक मोर्चा से 1 उम्मीदवार की जीत हुई है। सभी उम्मीदवार Assam, Bihar और महाराष्ट्र की दो-दो सीटों पर हैं। इसके साथ ही हरियाणा, मध्य प्रदेश, Rajasthan, त्रिपुरा, तेलंगाना और उड़ीसा की एक-एक सीट पर भी उम्मीदवार जीते हैं। अब Rajya Sabha में 12 नए सदस्यों के निर्वाचित होने से Rajya Sabha का आंकड़ा बदल गया है। Rajya Sabha में NDA का आंकड़ा बहुमत को छू गया है। Rajya Sabha में BJP की संख्या 96 हो गई है, जबकि NDA की संख्या 112 हो गई है। 245 सदस्यों की Rajya Sabha में अभी 8 सीटें और खाली है। इस तरह Rajya Sabha में वर्तमान में बहुमत का आंकड़ा 119 सदस्यों का है। NDA को 6 मनोनीत और 1 निर्दलीय का भी समर्थन प्राप्त है और इस तरह NDA बहुमत के आंकड़े को छू चुकी है।
हमारे पीछे आप देख रहे हैं दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश का संसद भवन, जिसका उच्च सदन Rajya Sabha है और Rajya Sabha में अब NDA पूर्ण बहुमत का आंकड़ा छू लिया है और इसका असर सीधे जब संसद सत्र चलेगा तो दिखेगा और NDA यानी मोदी सरकार 3.2 बड़े-बड़े जो बिल हैं वो बिल को पास करा सकेगी। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो 12 सीटों पर उप-, उपचुनाव होने थे, लेकिन चुनाव से पहले ही 12 जो Rajya Sabha के सदस्य हैं निर्विरोध चुने गए हैं, जिनमें से 11 सदस्य NDA के हैं, 6 BJP के हैं, तो बाकी अलग-अलग पार्टियों के हैं। ऐसे में अगर हम Rajya Sabha में संख्या बल देखें तो BJP के पास अकेला 96 सांसद जो हैं सो हैं और 4 जेडीयू के हैं, बाकी उनके घटक दलों के हैं। ऐसे में वो आंकड़ा 112 है। 6 सांसद जो हैं नॉमिनेटेड हैं, एक सांसद निर्दलीय हैं। तो ऐसी स्थिति में Rajya Sabha में अगर पूर्ण बहुमत के लिए फिलहाल देखें तो 119 सांसद चाहिए, जिसे NDA जो है सो टच कर रही है। तो इसका असर देखने को मिलेगा। जो मोदी गवर्नमेंट का सपना है कि बड़े-बड़े जो कानून हैं, खास करके हम वक्फ बोर्ड का देखें तो जिस प्रकार से भी मानसून सेशन में हमने देखा कि वक्फ बोर्ड को जेपीसी में भेजना पड़ा, यही संख्या बल रहा था तो लोकसभा से पास कराने के बाद Rajya Sabha में, आ, सरकार पास करा लेती। लेकिन अब वक्फ बोर्ड कानून की बात करें, चाहे यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करें या आ, महिलाओं की जो शादी की उम्र है उसके बढ़ाने से संबंधित बिल है या आ, शादी विवाह जो बाल विवाह निषेध अधिनियम बिल 2006 है उनको पास कराने में आसानी होगी। वन नेशन वन इलेक्शन इस बिल को भी सरकार अब पास करा सकती है, क्योंकि हमने देखा था जब 2014 में NDA के पास यानी मोदी सरकार के पास BJP अगर हम बात करें तो राज्यसभा में संख्या बल नहीं थी, 70 प्लस के आसपास था। तो जैसे में कई बड़े बिल जो है सो मोदी 1.0 में पास नहीं करा नहीं करा सकी थी और वहीं उसे मोदी 2.0 में पास कराना पड़ा था। तो ऐसी स्थिति में अगर आप देखें तो पूर्ण बहुमत का आंकड़ा पार करने के बाद या छूने के बाद जो है सो अब NDA और ज़्यादा ताकतवर हो गई है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि NDA के जो बड़े घटक दल हैं, खास करके हम जेडीयू की बात करें, टीडीपी की बात करें, तो क्या ये घटक दल चाहे यूसीसी की बिल को लेकर के हो या फिर वक्फ बोर्ड बिल को लेकर के हो, क्या ये समर्थन करेगी? ये देखना दिलचस्प होगा।
आपको बताया कि Rajya Sabha के जो 12 उम्मीदवार हैं जिन पर चुनाव हुए वो सभी निर्विरोध जो हैं वो चयनित हो चुके हैं। Rajya Sabha के लिए 9 राज्यों की 12 सीटों पर उपचुनाव होने थे और सभी उम्मीदवार निर्विरोध जीतकर अब Rajya Sabha के सदस्य बन चुके हैं। 12 सीटों पर BJP के 9, तो वहीं कांग्रेस से एक, तो वहीं एनसीपी अजीत पवार गुट से एक, तो वहीं राष्ट्रीय लोक मोर्चा से एक उम्मीदवार की जीत हुई है। सभी उम्मीदवार Assam, Bihar और महाराष्ट्र की दो-दो सीटों पर जीत दर्ज कर चुके हैं और इसके साथ ही NDA को जो है वो बहुमत Rajya Sabha में मिलता हुआ नजर आ रहा है। और उत्तराखंड से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां उत्तराखंड के हल्द्वानी से ये बड़ी खबर है, जहां देर रात।